बाबा साब जो कर रहे हैं वो ना कोई कर रहा है वो ना कर सकता है हमारे देश में लोग विश्वास करना शुरू करते हैं तो बार्ण सी आ जाते हैं जब तक बाबा जी जैसे महा बुरुष है तब तक हमारे समाज को आगे जाने से कोई नहीं रोख सकता हे दोस्तो स्वागता आपका आज के मेरे इस वीडियो में दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आसरम सीरीज के पार्ट टू के बारे में जिसकी रिलिज डेट को अब कन्फर्म कर दिया गया है तो क्या है वो चलिए जानते हैं आज के हमारे इस वीडियो में और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको याद दिला दू अगर आपने अभी तक मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चानल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन का बटन दबा दीजे ताकि मैं जब भी कोई नए वीडियो अपलोड करूं उसकी न गस्त को एमिक्स प्लेयर पर रिलिज की गई थी और इसके डारेक्टर है प्रकास ज्या आपको बता दू इसके पहले सीजन के पार्ट वन में हमें टोटल 9 एपिसोड देखने को मिले थे आस्रम में हम बोवी देवल को एक धोंगी बाबा के रूप में देख सकते हैं जो कि एक बाबा के भेस में लोगों को लूटने का काम करता है और उनकी भावनाव से खेलता है लेकिन लोगों को बाबा पर इतना यकीन है कि कोई भी उनके खिलाफ कुछ भी नहीं सुन सकता क्योंकि वो बाबा की अंधभक्ती में इतना खोच चुके हैं कि उनने कुछ भी लगी हुई है और अब आसरम में रहने वाले लोग भी बाबा की हकीकत को जानने लगेंगे और यह सब कैसे होगा यही सब जानने के लिए आपको देखना होगा आसरम का पार्ट टू और अगर आपने अभी तक इसका पार्ट वन नहीं देखा है तो आप उसको बिल्कुल भी मिस मत करना क्यूंकि आपको पार्ट टू की कहानी तभी समझ में आएगी जब इसका पार्ट वन देखोगे आसरम को लोगों ने खूब पसंद किया है और सबसे खास बात तो यह है कि इसको MX Player पर बिल्कुल फ्री में रिलिज़ किया गया है मतलब यह है कि जिसके पास MX Player का सबस्क्रिप्शन भी नहीं है वो इस सीरिज को आसानी से फ्री में देख सकता है लेकिन बीच बीच में आपको एड़ देखने को मिलेगी लेकिन सबसे बड़ी बात तो यही है कि इसको बिल्कुल फ्री में रिलिज़ किया गया है और इसी वज़ा से आसरम को अब तक MX Player प था कि इसका Part 2 हमें जल्दे देखने को मिलेगा जिसके लिए हमें ज़्यादा लंबा इंतिजार नहीं करना होगा अगर आप आसरम के Part 2 को लेकर excited हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक जरूर करना और आपको आसरम कैसा लगा ये भी मुझे comment box में जरूर बताना और साथी दोस तो आज का मेरा ये वीडियो बस यहीं तक था उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो मेरे इस वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलना मैं मिलता हूँ आप से मेरे अगले वीडियो म झाल झाल